डियर स्टूडेंट्स, आज हम 9th class की इंग्लिश का टेक्स्ट बुक स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो इसका जो फर्स्ट चैप्टर है वो है The Saviour Of Mankind. The Saviour Of Mankind से मुराद इंसानियत का निजात दहिंदा। इशारा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है। तो इस चैप्टर में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मुतल्लिक पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं The Saviour Of Mankind. Page number 2 आपकी टेक्स्ट बुक में जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसको स्टार्ट करते हैं। Arabia is the land of unparalleled charm and beauty. यानी अरब एक अनपैरेलल्ड चार्म, अनपैरेलल्ड चार्म कहते हैं लासानी दिलकशी एंड ब्यूटी और ख़ूबसूरती। अरब एक लासानी दिलकशी और ख़ूबसूरती की सरजमीन है। With its trackless deserts of sand dunes, और इसके साथ इसके बेनामो निशान सहरा हैं जिनमें रेत के टीले हैं। सैंड ड्यून्स रेत के टीले। In the dazzling rays of tropical sun, जिन पर बड़ी ही चमकदार रोशन शुआएं पड़ती हैं। डैजलिंग चमकदार, तेज धूप वाली या बहुत ही ज़्यादा आंखें चुंधिया देने वाली शुआएं। In the dazzling rays of the tropical sun, जिन पर तेज़ शुआएं पड़ती हैं चमकदार सूरज की। ट्रॉपिकल सन, ट्रॉपिकल सन तेज़ धूप वाला सूरज, तेज़ रोशनी वाला सूरज। तो ट्रॉपिकल वो एरिया होता है जहाँ पर सूरज बड़ी आबोताब के साथ चमकता है। तो ट्रॉपिकल एरियाज़ वो होते हैं जहाँ पर सूरज की वजह से बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो अरब भी एक ऐस-, ऐसा इलाका है कि जहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो फिर फर्स्ट लाइन जो है वो ही, अ, एक्सप्लेन करती है अरब की सरज़मीन को कि जो अपनी खूबसूरती और दिलकशी की वजह से बिल्कुल लासानी है, लेकिन यहाँ पर बेनामो निशान सहरा, चमकदार धूप और तेज़ शुआएँ हैं।
Its starry sky has excited the imagination of poets and travelers. तो इसके सितारों से भरे आसमान ने हमेशा ही शायरों और यहाँ पर सफ़र करके आने वाले लोगों के तख़य्युलात को पुरजोश बनाया है। एक्साइटेड पुरजोश बनाना, इमेजिनेशन तख़य्युलात। It was in this land that the Rasul sallallahu alaihi wasallam was born in the city of Makkah, which is about 50 miles from the Red Sea. तो यही वो सरज़मीन है जहाँ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंख खोली। ये मक्का का शहर है जो कि बहीरा अहमर से 50 मील के फासले पर वाक़ है। अब हम आते हैं पैराग्राफ नंबर टू की तरफ। The Arabs possessed a remarkable memory and were an eloquent people. अरब के लोग बड़ी शानदार याददाश्त रखते थे, रिमार्केबल शानदार, and were an eloquent people, और बड़े ही फसीह बलीग लोग थे। फसीह बलीग लोग वो होते हैं जो बड़े अच्छे तरीके से बात करना जानते हों। Their eloquence and memory found expression in their poetry. उनकी फसाहत और बलागत और उनकी याददाश्त का इजहार उनकी शायरी में मिलता है। Every year a fair was held for poetical competitions at Ukaz. Ukaz एक मकाम का नाम है, एक जगह का नाम है जो कि अरब में वाक़ है, मक्का के शहर। हर साल एक मेला बरपा किया जाता था शायराना मुकाबलों के लिए उकाज़ के मकाम पर। It is narrated that Hammad said to Caliph Walid bin Yazid. रवायत है, it is narrated का मतलब होता है कि रवायत है कि हमाद ने खलीफा वलीद बिन यजीद को कहा, I can recite you to you, मैं आपको बयान कर सकता हूँ, सुना सकता हूँ, for each letter of the alphabet, हरूफ तहज्जी के हर हर्फ के साथ 100 लॉन्ग पोएम्स, एक सौ लंबी नज़में, Without taking into account short pieces और इनमें वो छोटे अशार शुमार नहीं होंगे। And all of that was composed और ये सारी की सारी नज़में लिखी गई, तरतीब दी गई एक्सक्लूसिवली ख़ास तौर पर। एक्सक्लूसिवली ख़ास तौर पर या सिर्फ़ और सिर्फ बाई पोइट्स उन शायरों के ज़रिए before the promulgation of Islam इस्लाम के नफाज से कबल। It is no small wonder इसमें कोई हैरानी की बात नहीं है दैट अल्लाह अलमाइटी के अल्लाह ताला ने चूज द अरेबिक लैंग्वेज ने अरबी ज़ुबान का इंतखाब किया फॉर his final dispensation. इसमें कोई हैरानी की बात नहीं कि अल्लाह ताला ने अरबी ज़ुबान का ही इंतखाब किया अपने आखिरी पैगाम को बहम पहुंचाने के लिए and the preservation of his word और अपने अल्फाज की हिफाजत के लिए। अब हम स्टार्ट करते हैं paragraph number three. In the fifth and sixth centuries, पांचवी और छठी सदियों में mankind stood on the verge of chaos, इंसानियत तबाही के दहाने पर खड़ी थी। वर्ज कहते हैं किनारे को, क्यास तबाही। It seemed that the civilization which had taken 4,000 years to grow, ऐसा लगता था कि वो तहजीब जिसको चार हजार साल लगे नशोनुमा पाते हुए, हैड स्टार्टेड क्रम्बलिंग, उसने लड़खड़ाना शुरू कर दिया था। क्रम्बलिंग लड़खड़ाना, जैसे कोई इंसान चलता हुआ लड़खड़ाता है या आप बोलते हुए समटाइम्स लड़खड़ा जाते हैं, तो क्रम्बलिंग का वर्ड उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। At this point in time, उसी वक्त अल्लाह अलमाइटी रेज्ड अ रसूल, अल्लाह ताला ने एक रसूल को उठाया अमंग देमसेल्व्स, उन्हीं लोगों में से, to lift the humanity from ignorance into the light of faith, कि जो इंसानियत को जहालत से उठाकर ईमान की रोशनी की तरफ ले आते। स्टार्ट करते हैं paragraph number four.
When Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was 38 years of age, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 38 बरस थी, he spent most of his time in solitude and meditation. तो आप अपना अक्सर वक्त अकेलेपन में और इबादत में गुजारते थे। सॉलिट्यूड अकेले रहकर तन्हाई में, मेडिटेशन इबादत। In the cave of Hira, गार हिरा में, he used to retire with food and water. आप खाने और पानी के साथ बराजमान हो जाते and spend days and weeks in remembrance of Allah Almighty. और फिर आप दिनों और हफ्तों तक वहीं रहते अल्लाह ताला की याद में, रिमेम्बरेंस याद में। पैराग्राफ नंबर पाँच यानी फिफ्थ स्टार्ट करते हैं। The period of waiting had come to a close. इंतज़ार का दौर ख़त्म होने को था। His heart was overflowing with profound compassion for humanity. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल इंसानियत के लिए हमदर्दी से भरपूर था। ओवरफ्लोइंग भर जाना, प्रोफाउंड कंपैशन गहरी हमदर्दी। He had a pressing urge to eradicate wrong beliefs, social evils, cruelty and injustice. आपकी एक शदीद ख्वाहिश थी, प्रेसिंग अर्ज शदीद ख्वाहिश, टू इरेडिकेट के ख़त्म कर दें, जड़ से ख़त्म कर दें, इरेडिकेट जड़ से ख़त्म कर देना, रॉन्ग बिलीफ्स गलत अकायद को, सोशल ईवल्स समाजी बुराइयों को, क्रुएलिटी जुल्म को, एंड इनजस्टिस और नाइंसाफ़ी को। The moment had arrived, वो लम्हा आन पहुंचा था। When he was to be bestowed with नबूवत, जब आपको नबूवत से नवाजा गया, बेस्टोड नवाजा गया। वन डे एक दिन, when he was in the cave of Hira, जब आप गार हिरा में थे, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम केम, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, एंड कन्वेड टू हिम, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचाया the following message of Allah Almighty, अल्लाह ताला का मुंदरजा ज़ैल पैगाम।
Read in the name of the Lord, अपने रब के नाम से पढ़। हु क्रिएटेड, जिसने पैदा किया, क्रिएटेड मैन, इंसान को पैदा किया, from a clot of congealed blood, जमे हुए खून के लोथड़े से। कॉन्जील्ड ब्लड जमा हुआ खून, क्लॉट खून का लोथड़ा। Read and the Lord is most bountiful, पढ़ और आपका रब बहुत ही ज़्यादा मेहरबान है। बाउंटीफुल मेहरबान। Who taught the use of the pen, जिसने कलम से लिखना सिखाया। Taught man that which he knew not, जिसने इंसान को वो सब कुछ सिखाया जो वो नहीं जानता था। पैराग्राफ नंबर सिक्स स्टार्ट करते हैं। The revelation of the divine message which continued for the next 23 years had begun. तो वही जो कि खुदाई पैगाम था और अगले तेईस बरस तक जो जारी रहा उसका आगाज़ हो चुका था। एंड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम had arisen to proclaim the oneness of Allah, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उभर चुके थे ऐलान करने के लिए अल्लाह ताला की तौहीद का, and the unity of Mankind, और इंसानियत की इत्तेहाद का। रिविलेशन कहते हैं वही को, डिवाइन मैसेज खुदाई पैगाम, प्रोक्लेम ऐलान करना, यूनिटी इत्तेहाद। His mission was to destroy the nexus of superstition, ignorance and disbelief. आपका मकसद था कि आप सुपरस्टिशन तोहमात, इग्नोरेंस जहालत एंड डिसबिलीफ और कुफर के गठ जोड़ को तबाह कर दें, तोड़ दें। And set up a noble conception, और फिर कायम करें एक अच्छा नज़रिया ऑफ लाइफ, ज़िंदगी का। एंड लीड मैनकाइंड, और इंसानियत को लेकर जाएं, इंसानियत की रहनुमाई करें to the light of faith, ईमान की रोशनी की तरफ, एंड डिवाइन ब्लिस, और अल्लाह ताला की रहमत की तरफ। डिवाइन ब्लिस खुदाई रहमत, अल्लाह ताला की रहमत। लीड, लीड करना होता है रहनुमाई करना, लेकर जाना। कॉन्सेप्शन ऑफ लाइफ, ज़िंदगी का नज़रिया।